Micro fiber cloth, microfiber cloth, microfiber cloth हमारे कई सारे cleaning विडियोज में अपने microfiber cloth के बारे में सुना होगा और देखा भी होगा क्यों ना हो क्यूंकि ये microfiber cloth हमारे cleaning के काम को बहुती effectively complete और fast भी कर देता है इसलिए कई सारे गरों में microfiber cloth को use भी किया जाता है इसके related मुझे कुछ कमेंट्स ऐसे आये थे कि इस microfiber cloth को कैसे clean किया जाता है ? सबस्तिक है इसके बारे एक detail में वीडियो बनाईए आज की इस वीडियो में हम इसæ microfiber cloth को कैसे clean करें, इसकी लिए क्या क्या यूज private cloth को किया जाता है ? इसकी सारी चाकारी देखेंगे तो चलिए बिना देर किये शुरू करते हैं आज का ये वीडियो माइक्रो फाइबर क्लॉट सिर्फ दिखने में ही सॉफ्ट नहीं होते लेकिन इनकी पानी अब्जोर्विंग करने की या फिर डस क्लीन करने की जो पावर होती है वो भी गजब की होती है इसलिए तो अलमोस सभी घर में किचन से लेकर बात्रूम तक फरनिचर क्लिनिंग से गलास या फिर स्टेनले स्टील के क्लीनिंग के लिए तो ही चूज करते हैं पोलियस्टर और पॉलिमाइड के कमबाइन से ये माइक्रो फाइबर क्लॉट बनाया जाता है इसलिए तो ये काफी सॉफ्ट होता है कुछ दिनों के यूज के बाद आपने देखा होगा कि काफी सॉफ्ट लगने वाले ये माइक्रो फाइबर क्लॉट हाड लगने लगते हैं उसका एक ही रिजन होता है कि आप उसे ठीक से क्लीन नहीं कर रहे माइक्रो फाइबर कलॉट को साफ करने का सही तरीका जैसे मुझे पता है और मैंने कुछ internet पर भी पढ़ा था कि microfiber cloth के हर एक use के बाद उसे साफ करकर जरूर रखना चाहिए हर एक use के बाद जो भी धूल या फिर कच्रा वगरा microfiber cloth पे चिपका होता है सबसे पहले इस जो dry सूखा कच्रा है उसे बाहर किसी space पे या फिर dustbin bag में इस तरह के से आप सूखा ही जाड़ ले इससे इसके उपर जो भी चिपकी हुई धूल है ये easily separate हो जाएगी और बाद में जब इसे हम गीला करेंगे वो उस पर भी चिपकी नहीं रहेगी easily साफ भी हो जाएगी वैसे ये microfiber cloth cleaning में बहुत ही आसान होते है ये बहुत ही जल्दी साफ ही हो जाते है और उतने ही जल्दी ये dry भी होते है इसलिए कई सारे expert यही कहते हैं कि अगर possible हो तो इस microfiber cloth को आप हाथ से ही धो ले microfiber cloth को साफ करने के लिए कभी भी गरम पानी का इस्तमाल ना करें गरम पानी के इस्तमाल से इसकी जो softness है ये कम होने लगती है और यही reason होता है कि इससे ये कपड़ा hard लगने लगता है microfiber cloth clean करने के लिए कभी भी किसी detergent का यूज ना करें या फिर bleach या फिर किसी भी fabric softner का यूज ना करें वैसे microfiber cloth cleaning में बहुत ही आसान होते है एजी लिए ये clean हो जाते है इसलिए इस तरीके के किसी detergent की उसको जरुवत नहीं पड़ती लेकिन फिर भी अगर किसी कारण मर्श ये microfiber cloth काफी खराब हो गया हो तो उसके लिए आप किसी भी mild detergent का यूज कर सकते हैं किसी भी soft mild detergent में कुछ देर आप इस microfiber cloth को भीगो कर रखें और फिर इसे gently साफ करें वैसे तो microfiber cloth हाथ से धोना यही सही तरीका है लेकिन अगर possible ना हो और आपको इसे machine wash करना हो तो आप separate इसे machine wash करें बाकी के कपडों के साथ इसे कभी ना धोए क्योंकि इसके उपर जो भी धूल या फिर जो भी गंदगी होती है वो निकल कर हमारे रोज के कपडों पर लग सकती हैं इसलिए जब possible हो तो सभी microfiber cloth एक साथ collect करके एक ही बार में आप इन microfiber cloth को machine wash कर सकते हो इसे wash करने के बाद proper धूप में आप इसे जरूर सुखाए या फिर अगर आप इसे घर में ही कही सुखाने वाले हो तो जहाँ पर proper हवा आती जाती हो ऐसे ही जगा पर उसे सुखाने के लिए रखते हैं microfiber cloth पे कभी भी आयन ना करें क्योंकि इसका जो excess heat होता है इससे इसकी जी softness है वो खराब हो सकती है यह microfiber cloth हमारे daily cleaning routine में बहुत ही बहतरी रोल निबाते हैं इसलिए एक good quality microfiber cloth पर ही invest करें और यह काफी लंबे समय तक चलते हैं इसलिए इसकी care और proper cleaning भी ज़रूर करें आपके लिए useful रहा हुआ और आपके सभी comments के answers आपको इस वीडियो में मिले होंगे अगर आप इस channel पर पहली बार आए है और आपने अब तक इस channel को subscribe नहीं किया है तो अभी जाकर subscribe कीजिए क्योंकि इस channel पर आपको बहुत ही useful और नए content देखने मिलेंगे तो आज का ये वीडियो अगर आपको थोड़ा भी useful लगा हो तो वीडियो को एक like सरूर कीजिए अगर आपको बहुत है